तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए लेटेस्ट और धमाकेदार वीडियो में। और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को पढ़ाने वाली नहीं हूँ, डरिए मत। आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए Answer Key लेकर आई हूँ, क्योंकि आज हुआ है टेंथ क्लास के उर्दू का एग्जाम और फर्स्ट सिटिंग में यानी कि प्रथम पाली में जितना भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा है उन सभी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का मैं Answer Key तैयार की हूँ, ताकि आप लोग मिला सके कि आप लोग कितना ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सही करके आए हैं। बहुत जल्द मैं सेकेंड सिटिंग का भी Answer Key अपलोड करूँगी, ताकि जिन भी स्टूडेंट का एग्जाम सेकेंड सिटिंग में हुआ है वो भी अपना आंसर मिला सके कि वो कितना आंसर सही करके आए हैं। फिलहाल अभी आप लोग जिन भी स्टूडेंट का एग्जाम फर्स्ट सिटिंग में हुआ है वो इस वीडियो को अंत तक देखें और मेरे आंसर से अपना आंसर मिलाएं और हमें ईमानदारी के साथ कमेंट में बताएं कि आप लोग का पचास में कितना ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सही हुआ है। और कमेंट भी कर कर आप लोग कैसे बताएंगे, देखिए सबसे पहले जी लिखेंगे, कैपिटल जी दिखाई दे रहा है, कैपिटल जी, और फिर डैश देकर आप लोग का पचास में कितना नंबर आया उतना नंबर लिख देंगे। अगर पचास में आप लोग का फोर्टी नाइन आया है, उनचास आया है, तो जी डैश उनचास। अगर पचास में आप लोगों का थर्टी एट आया है तो जी डैश थर्टी एट। पचास में आप लोगों का फोर्टी वन आया है तो फोर्टी वन, इकतालीस। इसी तरह आप लोगों को लिखना है। जी डैश देना नहीं भूलना है, कैपिटल जी और डैश दे देना है और पचास नंबर में आप लोग का कितना नंबर सही हुआ वो नंबर लिख देना है, ठीक है। तो इस तरह आप हमें कमेंट कर कर बताएंगे। और एक बहुत ही बड़ी खुशी की बात है कि मैं जितना भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आप लोग के एग्जाम से पहले कराई थी वही ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में से लगभग क्वेश्चन आप लोग के एग्जाम में देखने को मिला है, ठीक है। और जितना भी मैं आप लोग को उर्दू ग्रामर पढ़ाई थी वही उर्दू ग्रामर से क्वेश्चन आप लोग को एग्जाम में देखने को मिला। ये बहुत बड़ी बात है और इसीलिए मैं आप लोगों को बोली थी कि एग्जाम से पहले ये वीडियो देख कर जाना है। और जो स्टूडेंट देख कर गए होंगे उनका तो बल्ले बल्ले है, वो सारा का सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सही सही टिक करके आए होंगे, ठीक है। तो फिलहाल चलिए आप लोग मिलाइए कि आप लोग पचास में कितना ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सही करके आए हैं और कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा। चलिए
तो ध्यान दीजिए यहाँ पर देखिए, ये जो है उर्दू के क्वेश्चन पेपर का सेट ई है। आप लोगों का दूसरा भी हो सकता है A B C D E F, कोई भी सेट आप लोगों का क्यों ना हो, सभी सेट में क्वेश्चन एक ही होता है, बस नंबरिंग चेंज रहता है। जैसे कि ये जो सेट है सेट ई है, तो सेट ई में जो क्वेश्चन एक नंबर पर पूछता है ना, वही दूसरे सेट में A B C D E F, वही क्वेश्चन दूसरे सेट में चार नंबर पर, पाँच नंबर पर या छः नंबर पर या दस नंबर पर, मतलब नंबरिंग चेंज करके वही क्वेश्चन पूछता है। बाकी सभी सेट में क्वेश्चन एक ही रहता है, बस नंबरिंग चेंज रहता है, ठीक है। तो जिन भी स्टूडेंट का सेट ई है वो तो मतलब नंबरिंग से मिलाएंगे वन टू थ्री कर कर, लेकिन जिन स्टूडेंट का सेट ई नहीं है, उनका कोई दूसरा सेट है ए बी सी डी दूसरा सेट है, तो वो क्वेश्चन को पढ़कर मिलाएंगे, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहला सवाल है कि ज़माना कितने होते हैं। तो ज़माना यानी कि टेंस, मैं आप लोगों को पढ़ाई थी और बोली थी भी कि क्वेश्चन आएगा ही आएगा, और देखिए पूछ भी दिया है। ज़माना कितने होते हैं यानी कि टेंस कितने प्रकार के होते हैं, तो वो होते हैं तीन प्रकार के, माजी, हाल और मुस्तकबिल, तीन प्रकार का ज़माना होता है। तो option number B is your right answer. Next question की तरफ बढ़िए। दूसरा सवाल है कि मानी के एतबार से लफ्ज़ कितने तरह के होते हैं, तो मानी के एतबार से लफ्ज़ जो है वो दो तरह के होते हैं। Option number A is your right answer, आप लोगों का सही जवाब हो गया।
आगे बढ़िए, मैं आप लोगों को फटाफट आंसर बताते जा रही हूँ क्योंकि समय बहुत कम लेना है, ताकि आप लोगों को जल्दी जल्दी मालूम चल जाए कि आप लोगों का पचास में कितना नंबर, मतलब पचास में आप लोग का कितना ऑब्जेक्टिव सही हुआ है। तो मैं आप लोगों को फटाफट आंसर बताते जाऊँगी और आप लोग मिलाते चलिए। चलिए, इसमें फ़ाइल कौन है? इसमें फ़ाइल, ये जब मैं आप लोगों को उर्दू ग्रामर पढ़ा रही थी उसी वक्त बोली थी कि ये क्वेश्चन पूछेगा और देखिए पूछ भी दिया है। इसमें फ़ाइल काम करने वाले को कहते हैं, सब्जेक्ट को। तो देखिए देखने वाला जो है वो, इससे मालूम क्या चल रहा है, देखने वाला काम कर रहा है, ठीक है। तो option number A is your right answer हो जाएगा। ये हो गया आप लोगों का सही जवाब, क्योंकि देखा हुआ होगा ही नहीं, देखा होगा देखना ये कोई होगा ही नहीं, देखने वाला हो जाएगा आप लोगों का इसमें फाइल, ठीक है। चलिए आगे बढ़िए, अगला सवाल कि ज़माना, ज़मान व मकान का नाम किस में होता है? तो वो होता है इसमें ज़र्फ़, ऑप्शन नंबर सी। चलिए फटाफट आगे बढ़िए, मैं पटना जाऊंगा यह कौन सा ज़माना है? तो मैं पटना जाऊंगा, काम करने की बात कब हो रही है? आने वाले समय में, फ्यूचर में बात की जा रही है, ठीक है। तो यहाँ पर फेल मुस्तकबिल, मुस्तकबिल का मतलब होता है फ्यूचर, यानी कि पटना जाने का काम कब किया जाएगा? आने वाले समय में, फ्यूचर में किया जाएगा। तो यहाँ पर ये जो ज़माना है, ये काम करने की जो चिन्ह दिखाई जा रही है, इससे मालूम चल रहा है कि हाँ ये जो काम होगा वो आने वाले समय में होगा। तो option number B is your right answer. अगला क्वेश्चन देखिए, सेक्ता का मतलब क्या है? सेक्ता का मतलब है मुख्तसर ठहराव, ऑप्शन नंबर ए, कॉमा को ही बोलते हैं, ठीक है। तो ये हो गया आप लोगों का सही जवाब। कान भरना का मतलब क्या होगा? ये देखिए मुहावरा है और मैं आप लोगों को बोली भी थी कि मुहावरा से क्वेश्चन पूछेगा और देखिए पूछ भी दिया है। कान भरना का मतलब होता है चुगली करना, ऑप्शन नंबर ए हो गया आप लोग का सही जवाब। फटाफट आगे बढ़िए, मिलाते जाइए आप लोग कितना क्वेश्चन का आंसर सही करके आए हैं, ठीक है। और उसके बाद से बीच बीच में आप लोग वीडियोस को शेयर वगैरह कर दीजिएगा। आगे बढ़िए, सालाह की जमा क्या है? तो सालेह, सालेह की जमा होते हैं, होता है सालेहीन, option number A is your right answer, Saleh की जमा सालेहीन। चलिए नौ नंबर सवाल है कि जेल में कौन सा लफ्ज़ मुअन्नस है, यानी कि स्त्रीलिंग है? तो वो है तबीयत। आपकी तबीयत कैसी है? ठीक है, मेरी तबीयत ख़राब हो गई है, इससे मालूम क्या चल रहा है, तबीयत जो है वो स्त्रीलिंग है। आप लोग कभी ऐसा सुने हैं बोलते हुए कि आपका तबीयत जो है कैसा है, मेरी, मेरा तबीयत ख़राब हो गया है? ऐसा नहीं होता है, मेरी तबीयत ख़राब हो गई है, ये होता है। तबीयत जो है वो मुअन्नस है। तो ये हो गया आप लोगों का सही जवाब। जेल में इसमें सूत कौन है? ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, काऊ काऊ। ठीक, फटाफट आगे बढ़िए। जेल में ज़माना हाल का जुमला कौन है? ज़माना हाल यानी कि जो प्रेजेंट में चल रहा हो वो काम, उसको क्या कहते हैं? ज़माना हाल। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? अहमद पीता है। इससे मालूम चल रहा है ये जो पीने की प्रक्रिया है वो प्रेजेंट में चलती है, ठीक है। तो ये हो गया आप लोगों का सही जवाब। आगे बढ़िए, किसी काम करने का असर, किसी काम करने का असर जिस पर पड़ेगा उसे क्या कहते हैं? किसी काम करने का असर जिस पर पड़ता है उसे कहते हैं हम लोग मफूल। Option number C is your right answer. आगे बढ़िए फटाफट। लफ्ज़, लफ्ज़ जो है वो किससे बनता है? जुमला से बनता है कि हर्फ से बनता है, कि फ़ेल से बनता है कि इस्म से बनता है? तो लफ्ज़ जो है वो हर्फ से बनता है। Option number B is your right answer. ठीक है, आप लोग जो शब्द देखते हैं तो शब्द जो है वो अक्षर से ही ना मिलकर बनता है, क ख ग घ, इससे ही मिलकर शब्द बनता है। बिल्कुल उसी तरह उर्दू में जो है हर्फ अलिफ बे ते से से ही मिलकर लफ्ज़ बनता है। तो ये हो गया आप लोगों का option number B right answer. चलिए आगे बढ़िए, किस लफ्ज़ में नाम, काम और ज़माना नहीं पाया जाता है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, हर्फ में। ठीक, फटाफट आगे बढ़िए। अगला क्वेश्चन है कि अलामत मफऊल कौन है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। फटाफट आगे बढ़िए। लफ्ज़ रात की ज़िद क्या है? तो रात की ज़िद यानी कि रात का उल्टा क्या हो जाएगा? दिन। Option number D is your right answer. ये बहुत ही सिंपल है और सारा चीज़ मैं आप लोगों को पढ़ाई हूँ। चलिए आगे बढ़िए। बहुत गुस्से में होना किस मुहावरे का मतलब है? ठीक है, बहुत गुस्से में होना ये किस मुहावरे का मतलब है? तो यहाँ पर देखिए चार ऑप्शन है, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, आपे से बाहर हो जाने का मतलब होता है बहुत गुस्से में होना। ठीक, चलिए आगे बढ़िए। अगला सवाल देखिए, आज आज बाजार ना जाना, इस जुमले में किस किस्म का फ़ेल इस्तेमाल हुआ है? तो इसमें है फ़ेल नहीं। ठीक है, फेल नहीं जो है इसका मतलब होता है किसी काम से रोका जाए। तो इससे मालूम क्या चल रहा है? काम करने से रोका जा रहा है, बाज़ार जाने से रोका जा रहा है। तो यहाँ पर जो नहीं जाने का काम जिसमें नहीं देखने को मिल जाए ना, उसको बोल दिया जाता है फेल नहीं। तो option number B is your right answer. Next question देखिए कि हर्फ हर्फ अतफ़ की मिसाल है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा और। जो हर्फ अतफ़ होता है इसको कंजक्शन कहते हैं, जो दो सेंटेंस या फिर दो लफ्ज़ों को जोड़ने का काम करता है। ठीक है, तो और जो है ये जोड़ने का काम करता है कि मैं और तुम, ठीक है, मैं और तुम बाज़ार जाएंगे। ठीक है, तो ये मैं और तुम और जो है ये जोड़ने का काम कर रहा है, तो इसको हर्फ अतफ़ बोलेंगे। चलिए आगे बढ़िए। ज़ैद ने पान खाया, इस जुमले में पान क्या है? ज़ैद ने पान खाया, तो इस जुमले में पान क्या है? तो इस जुमले में पान जो है वो मफऊल है। अब आप लोग इस्म मत बोल दीजिएगा, ठीक है, यहाँ पर पान जो है ये मफऊल है, यानी कि ऑब्जेक्ट है। जो ज़ैद है वो क्या खा रहा है? तो पान खा रहा है, तो ये यहाँ पर जो पान है वो ऑब्जेक्ट हो जा रहा है। तो option number D is your right answer. चलिए आगे बढ़िए। पाँव फैलाना का क्या मानी है? तो पाँव फैलाने का मानी होता है हद से बढ़ना। चलिए फटाफट आगे बढ़िए। जेल में इसमें नकरा कौन है? इसमें नकरा उसे कहते हैं जो किसी आम चीज़ का नाम हो, उसे कहते हैं इसमें नकरा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी, लड़का। लड़का से मालूम चल रहा है कि इसमें सभी लड़के आ जाएंगे, कोई ख़ास लड़के के बारे में बात नहीं की जा रही है। लेकिन यहाँ पर देखिए दिल्ली गलत हो जाएगा, क्योंकि दिल्ली आप लोगों को एडजेक्ट मतलब शहर का नाम बता दिया जा रहा है। गंगा भी नहीं होगा, क्योंकि नदी में नदी बोलते तब हो जाता है इसमें नकरा, क्योंकि नदी में सभी नदियाँ आ जाती हैं। लेकिन यहाँ पर गंगा नदी की बात कर दी गई है तो गंगा खास चीज़ का नाम हो गया, तो ये इसम नकरा नहीं होगा। अहमद भी इसम नकरा नहीं होगा, क्योंकि अहमद खास लड़के के बारे में बात की जा रही है, तो ये भी इसम नकरा नहीं होगा। यहाँ पर सिर्फ लड़का जो है वो हो जाएगा इसम नकरा, क्योंकि लड़के से पूरे जिसमें सभी लड़के आ जाएंगे। ठीक है, तो आम नाम है लड़का। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए।
इधर आओ कौन सा जुमला है? इधर आओ ये जुमला है अमरिया। Option number A is your right answer. Next question देखिए, मेरा भाई बहादुर है, इस जुमले में बहादुर क्या है? मेरा भाई जो है वो कैसा है? तो बहादुर है। इसमें क्वालिटी मालूम चल रही है मेरे भाई की, तो बहादुर जो है वो हो जाएगा सिफत, इसमें सिफत। तो ये हो गया आप लोगों का सही जवाब। आगे बढ़िए, हाल की जमा क्या होगी? तो हाल की जमा होगी अहवाल। Option number A is your right answer. आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर 26 है कि जेल में इसमें आला कौन है? तो जेल में यानी कि निम्नलिखित चारों ऑप्शन में इसमें आला कौन है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दस्ताना, ऑप्शन नंबर ए। चलिए आगे बढ़िए, देखिए हामिद रोटी खा रहा है, इसमें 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 जुमला, एक मिनट, इसमें हामिद क्या है? यहाँ पर गलती से देखिए मिसप्रिंट हो गया है। हामिद रोटी खा रहा है, इस जुमले में, यहाँ पर जुमले जो है ना, जुमले इस तरह लिखाएगा, मिसप्रिंट हो गया, जाने दीजिए। इस जुमले में हामिद क्या है? तो इस जुमले में हामिद जो है वो फाइल है। Option number A is your right answer. खाने का काम कौन कर रहा है? हामिद, तो हामिद हो गया फाइल, सब्जेक्ट है हामिद। चलिए आगे बढ़िए, दर्ज ज़ैल में साबका तलाश करें, यानी कि साबका जो लफ्ज़ शुरू में लगता है उसे बोलते हैं साबका। सौ से साबका और सौ से शुरू। मैं आप लोगों को ये पढ़ा रही थी साबका और लाका, तो बताई थी कि क्वेश्चन पक्का है कि आएगा, और देखिए पूछ भी दिया है। तो देखिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, ला हासिल। हासिल था पहले और शुरू में क्या लग गया है? ला लग गया है, तो ला जो है वो क्या हो गया? साबका हो गया। तो ऑप्शन नंबर सी हो गया आप लोगों का सही जवाब। चलिए आगे बढ़िए फटाफट। क्वेश्चन नंबर 29 है कि अर्ज़ का हम सूत लफ्ज़ क्या है, यानी कि अर्ज़ जो ये पढ़ा जा रहा है ना, ऐसा मतलब लफ्ज़ इस चारों में से बताना है, चारों ऑप्शन में से, कि मतलब सेम प्रोनाउंसिएशन हो, तलफ़्फ़ुज़ सेम हो। तो अर्ज़ और ये भी अर्ज़, दोनों का सेम प्रोनाउंसिएशन हो रहा है ना, थोड़ा सा भी डिफरेंट नहीं मालूम चल रहा है। ये है अर्ज़ और ये है अर्ज़, थोड़ा सा का डिफरेंस है, अ और अ, ठीक है। तो जो सेम प्रोनाउंसिएशन, तलफ़्फ़ुज़ सेम हो, उसी को आप लोग को टिक लगाना है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। चलिए आगे बढ़िए फटाफट। क्वेश्चन नंबर 30 यानी कि 30 है कि मुट्ठी गर्म करना का मतलब है रिश्वत देना। Option number B is your right answer, ठीक है। चलिए आगे बढ़िए। दरसी किताब रोशनी में इलाकाई अदब के कुल कितने अफसाने हैं, यानी कि जो आप लोगों के किताब रोशनी का किताब है, उर्दू के रोशनी का किताब है, उसमें टोटल कितने अफसाने हैं जो कि इलाकाई अदब के हैं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए छः। छः जो है, सिक्स अफसाना कहानी है आप लोगों के रोशनी की किताब में। चलिए आगे बढ़िए। केरला में कौन सी ज़ुबान बोली जाती है? देखिए यहाँ पर केरला लिखा गया है, कोई दिक्कत नहीं है। केरला में कौन सी ज़ुबान बोली जाती है? तो केरला में जो है वो मलयालम भाषा बोली जाती है। तो ये हो गया आप लोगों का सही जवाब। आगे बढ़िए। वात्रक के किनारे किस ज़ुबान की कहानी है?
ये आप लोगों को मैं पढ़ाई भी थी। तो वात्रक के किनारे जो है ये गुजराती गुजराती ज़ुबान, गुजराती भाषा की कहानी है, ठीक। चलिए आगे बढ़िए। अगला सवाल है कि अफसाना सूरज का घोड़ा किस ज़ुबान की कहानी है? तो अफसाना सूरज का घोड़ा जो है वो कन्नड़ ज़ुबान की कहानी है, कन्नड़ भाषा की। आगे बढ़िए, केतु की बीवी का क्या नाम था? तो मोहिनी था। ये मैं आप लोग को चैप्टर पढ़ाई ही थी, आप लोग जानते भी होंगे। देखिए जितना भी मैं आप लोगों को पढ़ाई हूँ और जितना भी वी ऑब्जेक्टिव कराई हूँ उसी में से पूछा है, एकदम सिंपल सिंपल और आसान आसान। चलिए आगे बढ़िए। अगला सवाल है कि तरादोई किस अफसाने की किरदार है? तो तरादोई जो है वो खाली संदूक नाम के अफसाने की किरदार है, कैरेक्टर है। चलिए फटाफट आगे बढ़िए। कॉलेज के हॉस्टल सुपरिटेंडेंट का नाम का क्या नाम था? तो कॉलेज के हॉस्टल सुपरिटेंडेंट का नाम था, पता है, जे जीबछ लाल दास, ठीक है, जेबच लाल दास नाम था। देखिए ऑप्शन में कहीं भी जेबच लाल दास नहीं दिया है, तो मतलब ये क्वेश्चन ही टोटल मुझे रॉन्ग लग रहा है, क्योंकि ऑप्शन में देना चाहिए, मतलब सही नाम एक देना चाहिए ना। क्वेश्चन पूछा है कॉलेज के हॉस्टल सुपरिटेंडेंट का नाम क्या था, तो हॉस्टल सुपरिटेंडेंट का नाम था जेबच लाल दास, तो ऑप्शन में जेबच लाल दास दिया ही नहीं है, तो आप ऑप्शन नंबर ए लगा दीजिएगा, लगा दिए होंगे तो अच्छा है, लेकिन ये मतलब क्वेश्चन ही रॉन्ग, मतलब ऑप्शन सही ऑप्शन नहीं डाला है, तो यहाँ पर बिहार बोर्ड की तरफ से गलती हो गई है, बट कोई दिक्कत नहीं है। चलिए आगे बढ़िए। अगला क्वेश्चन, वारिस शाह से किस तरह, वारिस शाह से किस तरह की नज़्म है? ये जो वारिस शाह जो है ये नज़्म है, कविता है, तो ये किस तरह की नज़्म है? तो ये आज़ाद नज़्म। चलिए फटाफट आगे बढ़िए। नज़्म दिए का उर्दू तर्जमा किसने किया? ये जो कविता है जिसका नाम है दिया, दिए, तो इस दिए नाम की कविता का उर्दू में ट्रांसलेट किसने किया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, सादिक ने। ठीक है, आगे बढ़िए। के सचेत आनंद की कौन सी नज़्म आपके निसाब में शामिल है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वह मुलाकात। वह मुलाकात जो है वो के सचेत आनंद की लिखी हुई है कविता। चलिए आगे बढ़िए। कौन बड़े, कौन बड़े शायर जगन्नाथ आज़ाद के वालिद थे? ठीक है, तो उनका नाम था, पता है, उनका नाम था तलूक चंद महरूम। जगन्नाथ आज़ाद के वालिद यानी कि उनके पिताजी का क्या नाम था? तलूक चंद महरूम। देखिए क्वेश्चन मैं आप लोग को कराई भी थी और पूछ भी दिया है और बोली थी कि वीवीआई है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, और देखिए क्वेश्चन पूछ दिया है। लगभग सभी क्वेश्चन जितना भी मैं आप लोग को कराई थी वो पूछा गया है। चलिए आगे बढ़िए। परवेज़ शादी का पूरा नाम क्या है? तो परवेज़ शादी का पूरा नाम है सैयद इकराम हुसैन। ये भी मैं आप लोग को क्वेश्चन कराई थी। देखिए आगे बढ़िए। नज़्म हम नौजवां हैं के शायर कौन है? नज़्म हम नौजवां हैं के शायर हैं Parvez Shahidi. Option number B is your right answer. देखिए ये भी मैं आप लोग को क्वेश्चन कराई थी, जितना भी वीवीआई कराई हूँ ना वो सारा का सारा पूछा है।
ठीक है, तो आप लोग ज़रा बीच बीच में लाइक शेयर वगैरह कर दीजिएगा सभी के पास, ताकि वो लोग भी मिला सके कि उनका 50 में कितना ऑब्जेक्टिव सही हुआ है। तो आप लोग शेयर वगैरह करते रहिएगा और अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर 44 है कि नज़्म बिजली का खंबा के अलावा निदा फाजली की कौन सी नज़्म आपके निसाब में शामिल है। देखिए ये भी क्वेश्चन मैं आप लोग को कराई थी और ये भी पूछ दिया है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। नज़्म बहुत आसान थी पहले जो है ये निदा फाजली की लिखी हुई नज़्म है, जबकि निदा फाजली ने बिजली का खंबा नाम की इस नज़्म को भी लिखा है और नज़्म बहुत आसान थी पहले, ये भी नज़्म को निदा फाजली ने ही लिखा है। तो option number B is your right answer. आगे बढ़िए, सिन्फ नज़्म रफ्ता रफ्ता क्या होती जा रही है, तो सिन्फ नज़्म देखिए मतलब यहाँ पर मेरे व्यू से ऑप्शन नंबर बी सही होना चाहिए, ठीक है, खोखली होती जा रही है। चलिए आगे बढ़िए, अगला सवाल है कि निदा फाजली की वफ़ात कब हुई, तो निदा फाजली की वफ़ात हुई थी, देखिए यहाँ पर ये भी क्वेश्चन गलत पूछ दिया है, बिहार बोर्ड की तरफ से आप लोग की गलती हो गई है। निदा फाजली की वफ़ात जो है मैं आप लोग को बता दूं कि 2016 ईस्वी में हुई थी, 2016 में हुआ था निदा फाजली की मौत, ठीक है। अब यहाँ पर ऑप्शन में कभी भी कहीं भी 2016 नहीं दिया है, 2007 है, 2008 है, 2009 है, 2010 है। 2016 आप लोगों को कहीं दिख रहा है? नहीं दिख रहा है। और मतलब मुझे लगता है कि ऑप्शन नंबर डी में उसको 2010 नहीं देना चाहिए, 2010 की जगह कोई नहीं देना चाहिए, इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो जो भी स्टूडेंट ऑप्शन नंबर डी लगाए होंगे शायद उनका सही हो जाए। आ, बाकी यहाँ पर बिहार बोर्ड की गलती है, उसे ऑप्शन में या तो यहाँ पर कोई नहीं दे देना चाहिए और नहीं तो राइट ऑप्शन दे देना चाहिए 2016, ठीक है। तो ये बिहार बोर्ड की तरफ से गलती है फिलहाल। मतलब आप लोग क्या इसका ऑप्शन लगाए हैं आप लोग हमें कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा, लेकिन ये क्वेश्चन ही रॉन्ग है। चलिए आगे बढ़िए कि नज़्म खड़ा डिनर किस तरह का नज़्म है, ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मज़ाहिया, ठीक है। आगे बढ़िए, सैयद मोहम्मद जाफ़री की वफ़ात कब हुई, तो सैयद मोहम्मद जाफ़री की वफ़ात हुई थी उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी में। Option number C is your right answer. आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर 49 है कि गालिब कब पैदा हुए, तो गालिब की पैदाइश हुई थी सत्रह सौ संतानवे ईस्वी में। ये तो मैं आप लोगों को पक्का बोली थी कि 100% ये क्वेश्चन पूछेगा और लीजिए 100% पूछ भी दिया है। चलिए आगे बढ़िए, अगला सवाल है कि मुगलिया दरबार से मिर्ज़ा गालिब को कौन सा खिताब मिला, तो वो कौन सा खिताब मिला था मिर्ज़ा गालिब को, वो था दबीरुल मुल्क। Option number C is your right answer. गज़ल अरबी कसीदे के किस हिस्से से माखूज़ है, तो गज़ल जो है ये अरबी के कसीदे के तशबीब से माखूज़ है। ये क्वेश्चन ना ट्वेल्थ क्लास के उर्दू में भी पूछा था, हंड्रेड मार्क्स का जो ट्वेल्थ क्लास का उर्दू का एग्ज़ाम हुआ था उसमें भी ये क्वेश्चन पूछा गया था और मैं आप लोगों को बताई भी थी कि देखिए ये जो क्वेश्चन है वो ट्वेल्थ क्लास के उर्दू में पूछा गया है, तो इसको आप लोग ध्यान में रखिएगा। देखिए टेंथ क्लास के उर्दू के एग्ज़ाम में भी पूछ दिया है। तो चलिए फटाफट आगे बढ़िए, अगला मिलाइए। दाग के रंग के अलावा मुबारक के कलाम पर कैसा रंग पाया जाता है, तो दाग के रंग के अलावा मुबारक के कलाम पर तसू तसूफ़ का रंग पाया जाता है। Option number B is your right answer. Next question की तरफ बढ़िए, अहमद फ़राज़ बुनियादी तौर पर किस मिजाज के शायर थे, तो अहमद फ़राज़ जो हैं वो बुनियादी तौर पर जो हैं रूमानी मिजाज के शायर थे। फटाफट आगे बढ़िए, हसन नईम का इंतकाल किस शहर में हुआ? तो हसन नईम का इंतकाल हुआ था पटना में। Option number C is your right answer. चलिए फटाफट आगे बढ़िए। हाँ, क्वेश्चन नंबर 55 है कि परवीन शाकिर के असलाफ का आबाई वतन क्या आ, क्या कहाँ था? परवीन शाकिर के असलाफ का आबाई वतन कहाँ था? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए दरभंगा। चलिए आगे बढ़िए। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 56 कि इरफान सिद्दीकी ने संस्कृत के किस शायर के ड्रामा का उर्दू तर्जमा किया है? तो वो थे कालिदास। कालिदास का आ, मतलब ड्रामा था मालविका अग्निमित्रम, जिसको उर्दू में जो है इरफान सिद्दीकी ट्रांसलेट किए थे। चलिए आगे बढ़िए। क्वेश्चन नंबर 57 है कि दुख दुख लेकिन इस बात का है, दुख लेकिन इस बात का डैश हुई किताब, तो बेवा हुई किताब। Option number B is your right answer. ठीक है, ये तो बहुत ही सिंपल है। क्वेश्चन नंबर 58 देखिए, दोहा की ज़ुबान से उर्दू शायरी में आई, तो दोहा जो है वो हिंदी ज़ुबान से आई थी। क्वेश्चन नंबर 58 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, हिंदी में पहले दोहा लिखा जाता फिर उर्दू में दोहा लिखा जाने लगा। और ये इसको, इस क्वेश्चन को मैं तो आप लोग को कितना बार बताई हूँ कि इसको मतलब आप लोग याद कर लीजिएगा, और क्वेश्चन पूछ भी दिया है। चलिए आगे बढ़िए। सलाम मछली शहरी बुनियादी तौर पर किस सिन्फ के शायर थे? तो सलाम मछली शहरी जो है वो गीत के शायर थे, गीत लिखा करते थे। तो ऑप्शन नंबर ए हो गया आप लोगों का सही जवाब। सलाम मछली शहरी के वालिद का नाम क्या, वालिद का क्या नाम था? तो उनके वालिद यानी कि पिताजी का नाम था अब्दुल रज़्ज़ाक। ये भी क्वेश्चन मैं आप लोगों को कराई थी और देखिए पूछ भी दिया है। आगे बढ़िए, ये तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। हमद में किसकी तारीफ़ की जाती है? ये फर्स्ट चैप्टर में मैं आप लोगों को पढ़ाई थी। हमद में किसकी तारीफ़ की जाती है? तो हमद में तो खुदा की तारीफ़ बयान की जाती है, तो बहुत ही सिंपल है, सभी को मालूम होगा। चलिए आगे बढ़िए। अगला सवाल है कि सबकी हयात और मौत का ख्याल कौन रखता है? तो जो स्टूडेंट फर्स्ट चैप्टर पढ़े उनको मालूम ही होगा, सबकी हयात मौत का मौला तुझे ख्याल, ये मिसरा है। तो option number B is your right answer. सबकी हयात मौत का जो ख्याल रखता है वो मौला रखता है, खुदा रखता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए। क्वेश्चन नंबर 63 है, रुकैया भाभी के बेटी का क्या नाम है? तो उसका नाम था Rehana. Option number A is your right answer. फटाफट आगे बढ़िए। क्वेश्चन नंबर 64 है कि अख्तर क्या करते थे? तो वो शायरी करते थे। ऑप्शन नंबर सी हो गया आप लोग का सही जवाब। मैं फटाफट आप लोग को आंसर बताते जा रही हूँ। ठीक है, निसाब में शामिल अफसाना भाभी जान किसकी तख्लीक है? तो आप लोग के बुक में जो कहानी है भाभी जान, उसको किसने लिखा है? तो उसको लिखे हैं सुहैल अजीम आबादी ने। Option number B is your right answer. देखिए कितना सिंपल क्वेश्चन पूछा है। चलिए आगे बढ़िए। शेर में कितने मिसरे होते हैं? तो शेर में जो है वो आ, दो मिसरे होते हैं। Option number B is your right answer. चलिए आगे बढ़िए। डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन किस मौजू पर महारत रखते थे? देखिए क्वेश्चन में आप लोगों को वीवीआई कर कर जब मैं वीवीआई ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आप लोगों को करा रही थी तो बताई थी, और ये देखिए क्वेश्चन पूछ भी दिया है। मैं आप लोगों को बार बार बोल रही थी कि ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है और देखिए पूछ भी दिया गया है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? 67 का ऑप्शन नंबर सी नफ्सियात, साइकोलॉजी पर जो है ना डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन की महारत हासिल थी। चलिए फटाफट आगे बढ़िए।
क्वेश्चन नंबर 68 है कि कमर जहाँ का ताल्लुक बिहार के किस ज़िले से है। ये भी क्वेश्चन मैं आप लोगों को बोली थी कि पक्का है कि पूछेगा, और देखिए पूछ भी दिया है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी समस्तीपुर। ठीक, आगे बढ़िए। देखिए क्वेश्चन नंबर 69 है कि नौजवानी में डैश, अब इस खाली जगह को भरना है इस चार ऑप्शन में से देखकर। झूठ और सच की तमीज़ मुश्किल से होती है, झूठ और सच की तमीज़ आसानी से होती है, झूठ और सच की तमीज़ बहुत ही आसान आसानी से होती है, और झूठ और सच की तमीज़ होती ही नहीं है। तो इसका राइट आंसर मुझे लगता है ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, लेकिन बाकी आप लोग देख लीजिएगा। मतलब मैं इस हंड्रेड परसेंट मैं आप लोगों को नहीं बोल सकती कि ऑप्शन नंबर ए ही होगा फिलहाल। मतलब अभी मैं आप लोगों को जल्दी जल्दी आंसर बता रही हूँ आप लोगों के लिए, तो अगर मैं इसको ठंडे दिमाग से बैठकर सोचूंगी और इस पर फोकस करूंगी तो मैं आप लोग को सही आंसर बता दूंगी। फ़िलहाल अभी आप लोगों को ये जानना ज़रूरी है कि आप लोगों का पचास में कितना ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सही हुआ है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए मेरे हिसाब से लग रहा है। चलिए आगे बढ़िए। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी यानी कि सत्तर है कि बरकत अली सिद्दीकी किस अफसाने के किरदार हैं? तो वो है Ashiyana. Option number B is your right answer. अगला क्वेश्चन देखिए, डिप्टी नज़ीर अहमद ने किस सिन्फ का आगाज़ किया है? तो वो नाविल का आगाज़ किए थे, पहले नाविल निगार है डिप्टी नज़ीर अहमद। चलिए आगे बढ़िए। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी टू है कि नाविल तौबतुल नसूह में मरकज़ी किरदार कौन है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी नसूह। नसूह जो है वो मेन कैरेक्टर है। चलिए, गालिब के वालिद का नाम, वालिदा का क्या नाम था, यानी कि उनकी माँ का क्या नाम था? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Izzatunnisa Begum. Option number B is your right answer. चलिए आगे देखिए, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फोर है कि मकतूब किस ज़ुबान का लफ्ज़ है? तो मकतूब जो है, मकतूब का मतलब होता है लेटर, ख़त। तो मकतूब जो है वो फ़ारसी ज़ुबान का लफ्ज़ है। Option number B is your right answer. Question number seventy five है कि शहबाज की कहाँ के बाशिंदे थे? तो शहबाज जो थे वो बाढ़ के बाशिंदे थे। ठीक है, आगे बढ़िए। मेहदी अफादी उर्दू के अलावा किस ज़ुबान में महारत रखते थे? तो मेहदी अफादी जो है वो उर्दू के अलावा फ़ारसी में। Option number C is your right answer, फ़ारसी में महारत हासिल थी। आगे देखिए, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सेवन है कि बेदी के अफ, पहले अफसाने का क्या नाम है? तो बेदी के पहले अफसाने का नाम है, क्या नाम है उसका? महारानी का तोहफ़ा। Option number C is your right answer. ठीक है, चलिए आगे बढ़िए। देखिए अगला सवाल है कि किसी ख़ास मौजू पर दो अशख़ास की गुफ्तगू या मुलाकात के दौरान आपसी बातचीत को क्या कहते हैं? तो उसको कहते हैं हम लोग interview. Option number A is your right answer. चलिए आगे बढ़िए। चकबस्त की पैदाइश कब हुई? तो चकबस्त की पैदाइश हुई थी अट्ठारह सौ बयासी ईस्वी में। ये भी मैं क्वेश्चन आप लोग को कराई थी और देखिए क्वेश्चन पूछ भी दिया है। चलिए आगे बढ़िए। इंडिया गेट की तामीर किस हुक्मरान ने की? देखिए ये तो बहुत ही आसान है, भी भी ऑब्जेक्टिव करा रही थी वहाँ पर भी मैं आप लोगों को बताई थी। इंडिया गेट को किसने बनवाया? तो अंग्रेज़ों ने। Option number C is your right answer है। ऑप्शन नंबर सी हो गया आप लोगों का सही जवाब।
चलिए आगे बढ़िए। आरिफ मरहूम गालिब के कौन थे? तो जो आरिफ थे वो गालिब के भांजा थे। Option number A is your right answer, सही जवाब हो गया। आगे देखिए, वाक़या करबला के अलावा किसी फ़र्द पर मरसिया लिखने को क्या कहते हैं? तो उसे बोलते हैं शख्सी मरसिया। किसी इंसान की मौत पर गम का इजहार करते हुए नज़्म लिख देना ही क्या कहलाता है? शख्सी मरसिया कहलाता है। चलिए आगे बढ़िए, मसनवी, मसनवी के क्या मानी है? तो उसका मानी होता है दो दो किया हुआ। ऑप्शन नंबर ए हो गया आप लोगों का सही जवाब। आगे बढ़िए, ज़हर इश्क किसने लिखी है? तो ज़हर इश्क जो है वो शौक लखनवी ने लिखा था। Option number A is your right answer. आगे देखिए, अगला सवाल है, एक मिनट, हाँ, कि दर्ज ज़ैल में मसनवी निगार कौन है? तो मसनवी निगार है शौक लखनवी। ऑप्शन नंबर सी हो गया आप लोगों का सही जवाब। आगे देखिए, शौक लखनवी की सन पैदाइश क्या है? तो शौक लखनवी की सन पैदाइश है ऑप्शन नंबर डी सत्रह सौ तिरासी। ये हो गया आप लोगों का सही जवाब। आगे बढ़िए, नसीम का पूरा नाम क्या था? तो उनके, उनका जो पूरा नाम था वो था दयाशंकर कोल। ठीक है, अब कई स्टूडेंट यहाँ पर ग-, अ, मतलब, अ, उनको इस चीज़ को लेकर कंफ्यूजन होंगे कि दयाशंकर कोल होगा कि दया गंगा प्रसाद कोल होगा, यहीं पर कंफ्यूजन होगा। देखिए, दयाशंकर कोल जो है वो नसीम का पूरा नाम था। ऑप्शन नंबर ए हो गया आप लोग का सही जवाब। लेकिन गंगा प्रसाद कोल जो थे ना, ये नसीम के वालिद थे, फादर थे, पिताजी थे। ठीक है, तो ये यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए हो गया आप लोग का सही जवाब। आगे देखिए, बकावली की शख्सियत कैसी थी? तो बकावली की शख्सियत जो थी वो, वो सहरुल नगीर थी। ठीक है, सॉरी सहरुल अंगेज़, यहाँ पर सहरुल अंगेज़, जे लास्ट में देना भूल गया, मिसप्रिंट हो जाता है कभी कभी, जाने दीजिए। आगे देखिए, अगला सवाल देखिए, मसफ़ी का पूरा नाम क्या है? तो मसफ़ी का पूरा नाम था ग़ुलाम हमदानी मसफ़ी, ये तो आप लोग जानते ही होंगे। और ये भी, भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में जितना भी क्वेश्चन पूछा है वो कराई हूँ, ये भी कराई थी और लगभग क्वेश्चन आप लोगों को देखने को मिल रहा है। चलिए आगे बढ़िए, अगला सवाल है कि अमरोहिया का ताल्लुक़ किस सूबे से है? तो अमरोहिया का ताल्लुक़ है यूपी से। ऑप्शन नंबर डी हो गया आप लोगों का सही जवाब। आगे देखिए, क्वेश्चन नंबर 91 है कि हम लोग जिस ज़मीन पर रहते हैं वह क्या है? तो वो एक सैयारा है, प्लानेट है। ये जो हम लोग का पृथ्वी है ये क्या है? सैयारा है, प्लानेट है। चलिए आगे बढ़िए, बाल विज्ञान कांग्रेस में कौन मशहूर साइंसदां शरीक हुए थे? तो वो थे ए पी जे अब्दुल कलाम। ठीक है, आगे बढ़िए, अगला क्वेश्चन की दर्ज ज़ैल में सर सैयद की तसनीफ़ कौन है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, असबाब व बगावत हिंद। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 94 है कि अदब की पहचान के मजमून निगार कौन है? तो अदब के पहचान नाम के मजमून के मजमून निगार हैं, इसका right answer option number C doctor Abdul Mughni. ठीक है, आगे देखिए, भीमराव किस ज़ात से ताल्लुक़ रखते थे? तो मेहार ज़ात से जो भीमराव का ताल्लुक़ था। तो ऑप्शन नंबर बी हो गया आप लोगों का सही जवाब। आगे देखिए, क्वेश्चन नंबर 96 है कि आगा हशर कौन है? तो आगा हशर जो है वो एक ड्रामा निगार है, ड्रामा लिखा करते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी हो गया आप लोगों का सही जवाब। आगे बढ़िए, लुत्फुर रहमान ने अपनी तदरीसी ज़िंदगी का आगाज़ कहाँ से शुरू, कहाँ से किया? ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा भागलपुर, भागलपुर यूनिवर्सिटी से।
चलिए आगे बढ़िए। मुल्क आ, मुल्क व बैरून मुल्क के साइंसदान सूरज सूरज ग्रहण का मुशाहिदा करने के लिए कब पटना पहुंचे थे? तो इसका राइट आंसर पता है क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए 2009 ईस्वी में, ठीक है। आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर 99 है कि आर्यभट्ट की वफ़ात कब हुई? तो आर्यभट्ट की वफ़ात हुई थी पाँच सौ चौंसठ ईस्वी को। Option number B is your right answer. आगे बढ़िए, लास्ट क्वेश्चन है कि चांद किसका तवाफ़ करता है, यानी कि चांद जो है किसका चक्कर लगाता है? तो चांद वो है पृथ्वी, यानी कि हम लोगों के ज़मीन का चक्कर लगाता रहता है, ठीक है, जबकि हम लोग का पृथ्वी जो है वो सूरज का चक्कर लगाता रहता है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा आप लोगों का सही जवाब कि चांद जो है वो पृथ्वी यानी कि ज़मीन का चक्कर लगाता रहता है। तो ये हो गया आप लोगों का आंसर।
तो ये था आप लोग का फर्स्ट सिटिंग यानी कि प्रथम पाली का Answer Key, जिसको आप लोग एक एक करके देख लिए और आप लोग को मालूम भी चल गया होगा कि आप लोग का 50 में कितना ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सही हुआ है, ठीक है। तो अब आप हमें कमेंट कर कर जरूर बताइए कैसे कमेंट करना है, जी डैश और 50 में आप लोग का कितना सही हुआ है उतना नंबर लिखकर आप हमें कमेंट कर कर जरूर बताइएगा। और उसके बाद से इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए ताकि सभी के पास ये वीडियो पहुँच सके और वो भी अपना आंसर मिला सके कि वो 50 में कितना ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सही किए हैं, ठीक है। तो चलिए फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।